नमस्कार दोस्तों, ReEducation academy के PET के इस रणनीतिक कक्षा कार्यक्रम में आप सभी लोगों का स्वागत है। कहते हैं कि परिंदों को मिलेगी मंजिल, ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं, और वही लोग रहते हैं खामोश अक्सर जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। अब जिस तरीके से UPSSSC के द्वारा आयोजित होने वाले PET परीक्षा के लिए जो समय बचा हुआ है उसमें बहुत ही रणनीतिक स्तर पर आप लोगों को तैयारी करने की आवश्यकता है, जिससे अपने समय, शक्ति, संसाधन और ऊर्जा का इस तरीके से उपयोग कर पाएँ जिससे कि आपकी तैयारी कम समय में ज़्यादा हो पाए और PET में अच्छे मार्क्स प्राप्त करके उन सफलता के जो है बुलंदियों को छू सके जो अपने मन में आप लंबे समय से संजो करके रखे हुए हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग बचे हुए समय में, जो कि आप लोगों के लिए काउंटडाउन के रूप में जो है जाना जा रहा है, हम एक ऐसे रणनीतिक कक्षा कार्यक्रम पर चर्चा करेंगे जिससे आप अपनी तैयारी को एक सुनियोजित सुव्यवस्थित ढंग से उस डेट तक जो है ले जाएंगे जिस पर UPSSSC के द्वारा जो है PET यानी कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा को आयोजित किया जाएगा। तो इसके लिए जो है हम पूर्व के इंट्रोडक्टरी क्लास में, जबकि हम विजेता बैच को प्रारंभ किए थे, उसके इंट्रोडक्टरी क्लास में हम आप लोगों के लिए बताए थे कि PET परीक्षा के माध्यम से सरकार आने वाले समय में UPSSSC के द्वारा विभिन्न प्रकार के परीक्षाओं तक पहुंचने का मार्ग प्रशस्त कर रही है और जहां आप इस परीक्षा को पास करके ही उस लक्ष्य तक जो है पहुंच पाएंगे। तो सरकार के पास जिस तरीके से कम समय बचा हुआ है उसमें UPSSSC के द्वारा कई भर्तियां आप लोगों के लिए आने की बात कही गई थी और इस समय कई प्रकार के भर्तियों को UPSSSC के द्वारा आप लोगों के लिए कराया जा रहा है, जो कि पूर्व की कही हुई बात को जो है सत्य साबित करता है। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग कुछ रणनीतिक बिंदुओं पर चर्चा करेंगे जिससे कम समय में आपकी बेहतर ढंग से तैयारी हो सकेगी और आने वाले समय में जो है एग्जाम के माध्यम से आप अच्छे मार्क्स प्राप्त करने में जो है सफल हो पाएंगे। तो कुछ बिंदुओं को हम लोग यहाँ पर देखते हैं जिसके माध्यम से आपको जो है तैयारी करना होगा। तो इसमें कुछ बिंदुवार जो है बातें क्रमशः इस प्रकार से हैं। सबसे पहले आप इस परीक्षा में अति संक्षिप्त, अब जो समय बचा हुआ है उसमें आपको अति संक्षिप्त नोट्स का अध्ययन करना होगा। दूसरे नंबर पर इसमें किताबों से ज़्यादा पूर्व वर्षों के हल को दोहराना होगा। पूर्व वर्षों के हल प्रश्न पत्र, पूर्व वर्षों के हल प्रश्न पत्र जो है देखने होंगे। और तीसरे नंबर पर टेस्ट के बारे में भी हम आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से आपको करना है। अति संक्षिप्त नोट, वर्तमान समय में जो आपके पास समय बचा हुआ है इसमें सेक्शन वाइज अगर आप इसको सेक्शन में बांटते हैं तो इसमें देखेंगे कि जीएस, गणित, अंग्रेजी, हिंदी, विज्ञान, समसामयिक घटना, इस तरीके से जो चीज़ें निकल करके जो सामने आती हैं। तो आप लोग अभी तक जो तैयारी किए हैं और जो इस चैनल के माध्यम से विजेता बैच स्टार्ट किया गया था, लगभग 50 इंपॉर्टेंट लेक्चर आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए हैं और उस लेक्चर के माध्यम से आपको अपनी तैयारी को धार देना है। और दूसरी तरफ जो आप लोगों ने नोट्स बना रखा होगा, किताबों में अंडरलाइन किए होंगे, रेखांकित पंक्तियों को जो है आपको पढ़ना होगा, जिसके माध्यम से आप पूरे सिलेबस का कम समय में रिवीजन कर पाएंगे और एक आत्मविश्वास विकसित कर पाएंगे। तो अब यहाँ पर आपको जो है किताबों के बजाय जो है अति संक्षिप्त नोट्स को जो है पढ़ना होगा, किताबों को नहीं बल्कि अति संक्षिप्त नोट्स पढ़ना होगा, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी को कम समय में पूरा रिवाइज कर पाएंगे। और दूसरी बात यह है कि पूर्व वर्षों के हल, जो भी अभी तक परीक्षाएं जिन विषयों से आयोजित UPSSSC के द्वारा की गई है, उसमें लगभग 25 से 30 ऐसी परीक्षाएं हैं जो आपके सिलेबस से मैच करती हैं। तो उन कम से कम जो है 20 से 25 वर्षों के प्रश्न पत्रों को अब दोहराने का समय आ गया है, जिससे आप उन तथ्यात्मक सवालों पर अपनी पकड़ बना पाएंगे जो कि UPSSSC के द्वारा इस परीक्षा में पूछे जाने वाले हैं। इससे आपको तथ्यात्मक रूप से उसकी न केवल जानकारी होगी बल्कि परीक्षा पर एक पकड़ बनेगी, परीक्षा की कठिनाई और उसकी गहराई के स्तर के बारे में जो जानकारी मिलेगी। तो पूर्व वर्षों के हल को आपको दोहराने का जो बार बार प्रयोग करना होगा। और इसके पहले भी आप ये कार्य कर चुके होंगे, तो जो लोग ये कार्य कर चुके हैं वह उन पर लगाए गए टिक, यानी कि जो 100 प्रश्नों के जो प्रश्न पत्र में 10 प्रश्न ऐसे होंगे जो टफ होंगे, जो कठिन होंगे, उन्हें दोहराना होगा, तो उनके लिए ये दोहराने का काम और ही कम समय में हो पाएगा। तो पूर्व वर्षों के हल को आप इस 20 दिन में जो है देखने का प्रयास करेंगे। तीसरा टेस्ट है, यहाँ पे टेस्ट का मतलब 20 टेस्ट से नहीं है, यहाँ पर आपको 1 से 2 टेस्ट देना है और वो 2 टेस्ट आपको 10 दिन पूर्व, एग्जाम के 10 दिन पूर्व देना होगा। और टेस्ट देने से कई चीजें निकल करके सामने आती हैं जो आपको परीक्षा में होने वाली गलती से आपको बचाती हैं। इसमें परीक्षा के दौरान क्या आवश्यक सामग्री है उससे जो है आपको सामग्री के बारे में जानकारी मिलती है। समय का प्रबंधन, इससे आपका समय जो है समय का प्रबंधन होता है और डर भी जो है खत्म होता है, क्योंकि जब सामग्री होगी, समय का प्रबंधन होगा, डर खत्म होगा और आपके पास एक आत्मविश्वास होगा। आत्मविश्वास किसी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इस आत्मविश्वास के माध्यम से आप पूरी एग्जाम को फतह करने में जो है अपने आप का मदद कर पाएंगे और एक एक सेक्शन से एक एक क्वेश्चन को आप इकट्ठा करने का प्रयास कर पाएंगे और इससे आपका ओवरऑल पूरे परीक्षा में बेहतर प्रदर्शन होगा, जिससे उस पीईटी के परीक्षा में ना केवल पास बल्कि अच्छे मार्क्स प्राप्त करने में आपको मदद मिलेगी। तो ये आपको 1 से 2 टेस्ट देना होगा। यहाँ पे ये भी ध्यान में रखना होगा, वो टेस्ट चाहे किसी कोचिंग का हो या इसी तरीके से चाहे किसी बुक्स का हो, नोट्स का हो, वो टेस्ट आप दीजिए। और टेस्ट में मिले हुए मार्क्स से आपको डरने की, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये टेस्ट आप केवल इन बातों के लिए कर रहे हैं, इन बातों के लिए दे रहे हैं जिससे आपको इन सभी बिंदुओं पर जो है आपको तैयारी करने का मौका मिलेगा और पूरे प्रश्न पत्र पर आपकी जो है पकड़ मजबूत होगी। तो यहाँ पर ये बात ध्यान में रखना है कि यहाँ पर आपको टेस्ट देना होगा 10 दिन पूर्व, ताकि 10 दिन में आप उन बातों को जो है सुधार सकें, उन त्रुटियों को सुधार सकें जो कि परीक्षा में होने वाली है, ताकि परीक्षा में उन त्रुटियों को दूर कर सकें और वहां पर जो है गलती को बचाकर अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकें। अगला यहाँ पर यह भी ध्यान में रखना है कि क्रम आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके जो है सिलेबस में कई प्रकार के स्वरूप से संबंधित विषयों को रखा गया है और यहाँ पे आपका क्रम बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। अब आप यहाँ पे ध्यान में रखेंगे कि हम ऐसे सेक्शन को सबसे पहले कवर करेंगे जिसमें हमें कम से कम समय लगता है, ताकि हम बाद के सेक्शन में जहाँ पे ज़्यादा समय लगता है उसके लिए समय बचा पाएँ। तो इसमें सबसे पहले आपको जीएस के पोर्शन को करना है। अब जीएस में कई चीज़ें जो है शामिल होंगी, जैसे इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, तो ये सारी चीज़ों को जो है संविधान से संबंधित टॉपिक है, ये सारी चीज़ें, समसामयिक भी बिंदु आ जाएंगे, जनरल अवेयरनेस आ जाएंगे, इन सारी चीज़ों को जीएस में शामिल करते हैं। इसके बाद आपको हिंदी का सेक्शन करना होगा, क्योंकि यहाँ भी से प्रश्न आसान आते हैं। विज्ञान का प्रश्न करना होगा इसके बाद, और इसके बाद अंग्रेजी के प्रश्न आपको करने होंगे। ये आपके लिए जो है क्रम है। इसके बाद आपको रीजनिंग करना होगा, रीजनिंग के बाद आपको गणित करना होगा, रीजनिंग के बाद आपको गणित करना होगा। तो ये आपका कहीं ना कहीं जो है एक आर्डर बनाता है और इस आर्डर के माध्यम से आप पूरे प्रश्न पत्र को समय के प्रबंधन के आधार पर कर पाने में जो है सफल होंगे। और यहाँ से जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे कठिनाई का स्तर बढ़ेगा, लेकिन आप ज़्यादा सवालों को कर चुके होंगे, इसलिए आपके ऊपर दबाव नहीं बनेगा। और अंत में गणित जिसमें सबसे ज़्यादा टाइम की जरूरत होती है वहां के लिए आप समय बचा पाएंगे और आत्मविश्वास के साथ पूरे प्रश्न पत्र को कर पाएंगे। तो क्रम को आपको ध्यान में रखना प्रत्येक दशा में जो है आवश्यक ही आवश्यक है। इसके साथ में आपको यहाँ पे कुछ सावधानियां भी बरतनी होंगी, सावधानियां भी बरतनी होंगी और उन सावधानियों के माध्यम से आप अपने प्रश्न पत्र में सहज भाव महसूस कर पाएंगे और कुछ गलतियों को जो रोक पाएंगे। जैसे इसमें प्रश्न, आपको पूरे प्रश्न को पढ़ना होगा और विकल्प को भी जो है पूरी तरीके से पढ़ना होगा और इनको पढ़ने के दौरान आपका मन और मस्तिष्क बहुत ही स्थिर होने की आवश्यकता और जरूरत है, क्योंकि आप केवल पढ़ेंगे नहीं बल्कि उसके भाव को समझने का प्रयास करेंगे और जब प्रश्न को भाव के अनुसार समझ पाने में सक्षम होंगे तो वहां पर आपको उत्तर देने में कोई त्रुटि और कोई जो है गलती नहीं होगी। तो यहाँ पर आप ध्यान में रखेंगे कि पूरा प्रश्न पढ़ेंगे और पूरा चारों विकल्प पढ़ेंगे। प्रश्न पढ़ने के बाद कई बार उत्तर दिखता है और हम जल्दबाजी में उसी उत्तर को जो टिक कर देते हैं और ये बताता है प्रश्न की उसमें कुछ ऐसे भी विकल्प होते हैं जो उससे भी बेहतर होते हैं और आपका प्रश्न वहां पर गलत हो जाता है। इसलिए आप ये ध्यान रखेंगे कि किसी भी प्रश्न को पूरा पढ़ने के बाद चारों विकल्प पढ़ेंगे, हो सकता है उस विकल्प में दो विकल्प सही हो तो हमें सर्वोत्तम विकल्प की तलाश करना होगा, जो कि आप चारों विकल्प पढ़ के ही कर सकते हैं। इसलिए प्रश्न को ध्यान से पढ़ना और विकल्प को ध्यान से पढ़ने की आपको जरूरत होगी। अगला है नकारात्मक मार्क। नकारात्मक जो है मूल्यांकन आपका यह सबसे इंपॉर्टेंट और एस्पेक्ट्स पहलू है। 1/4 जो है, 1/4 अंक जो है आपके माइनस मार्किंग के लिए निर्धारित किया गया है। यानी कि अगर आप एक सवाल सही करते हैं, एक सवाल सही करते हैं तो इस पे आपको एक अंक मिल जाएंगे, और चार सवाल आप गलत करते हैं तो उस पर आपको एक अंक जो है वो कट जाएंगे। यानी कि चार गलत प्रश्न और एक सही प्रश्न आपका बराबर होगा। कहने का तात्पर्य है कि इसके आधार पर आप जो है उन सवालों के बारे में निष्कर्ष निकालेंगे जिनके बारे में आपको पूरे उत्तर की जानकारी नहीं है। अब यहाँ पर यह ध्यान में रखना है कि अगर किसी सवाल के बारे में आपको 50% अस्पष्टता है तो आप उस सवाल पर टिक लगाएंगे। निगेटिव मार्किंग में आपको तुक्का लगाने की और गेस लगाने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन अगर किसी प्रश्न में आपको 50% उत्तर आ रहा है तो आप उस सवाल के लिए अटेम्प्ट कर सकते हैं, इस आधार पर कि अगर वहां पर अगर उस 50% वाले रूल को आप यहां पर जो है अपनाने का प्रयास करते हैं और चार प्रश्नों में जो है चार में आपका दो सही होता है, चार में दो सही होता है और दो गलत होता है, तो दो पे आपको जो दो नंबर मिल जाएंगे और यहाँ दो गलत पर 1/2 नंबर जो है कट जाएंगे। तो यहाँ पे आपको फिर भी जो है 1.5 नंबर जो है 1.5 नंबर आपको एक्स्ट्रा हो जाएगा। इसके बावजूद भी हो सकता है यहाँ पे एक सवाल जो है आपका सही हो और तीन गलत हो, फिर भी आपको यहाँ पे 1/4 नंबर वहां पे मिलेगा। तो इस तरीके से 50% की एक्यूरेसी या 50% अगर आपको किसी सवाल के बारे में जानकारी है आ रहा है तो आप उस प्रश्न को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो निश्चित तौर पर आज के लेक्चर में हम लोगों ने पीटी परीक्षा के माध्यम से UPSSSC के द्वारा आयोजित होने वाले विभिन्न प्रकार के पदों के लिए जो यहाँ पर जद्दोजहद चल रहा है, जो प्रयास चल रहा है, उसके लिए हम लोगों ने एक रणनीतिक चर्चा किया। उम्मीद करता हूं कि इसके माध्यम से आपको एक स्पष्ट दिशा मिली होगी जिससे परीक्षा को फतह करने में आपको मदद मिलेगी। आप मेहनत और ईमानदारी से उस लक्ष्य तक पहुंचने का जो प्रयास कीजिए। उम्मीद करता हूं कि इसके माध्यम से लक्ष्य तक पहुंचने में आपको निश्चित तौर पर जो है मदद मिलेगी। आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगले लेक्चर में पुनः एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।